नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics SARPLOK KI DEVI PART 2। हाँ, अब बताओ सखी कि तुम और तुम्हारा देश तोते के रूप में कैसे परिवर्तित हो गया, कैसे हुआ यह सब कुछ, और तुम्हारे पिताजी कहाँ हैं? पिताजी अपने शयन कक्ष में हैं। वे अपनी अवस्था पर बहुत दुखी हैं, इसलिए किसी के सामने नहीं आते और ना ही किसी से मिलते जुलते ही हैं। यहाँ तक कि मुझसे भी नहीं मिलते, क्योंकि इस तमाम झंझट की जड़ मैं ही हूँ। मेरे कारण ही यह सब हुआ है। मैं भी यही जानना चाहती हूँ कि यह बदलाव तुम्हारे कारण कैसे हुआ। जल्दी से बताओ सखी, हो सकता है मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूँ। सुनो, आज से कई माह पहले मैं अपनी कुछ प्रिय सेविकाओं के साथ शिकार के लिए निकली थी। जब हम शिकार खेलते खेलते थक गई तो किसी ऐसे स्थान की खोज करने लगी जहां कुछ देर विश्राम किया जा सके। जल्दी ही हमें एक सरोवर दिखाई दिया और वहां का मनोरम वातावरण देखकर हमारा मन स्नान करने के लिए लालायित हो उठा। हमने अपने वस्त्र आदि उतारकर किनारे पर रख दिए और सरोवर में प्रविष्ट हो गई। तभी एक तोता वहां आया। राजकुमारी जी, वह देखिए, तोता आपका नौलखा हार उठाकर ले जा रहा है। जल्दी से बाहर निकलो और उसका पीछा करो। मेरा दुर्लभ हार मुझे हर कीमत पर वापस मिलना चाहिए। और हम जल्दी से सरोवर से बाहर निकलकर वस्त्र आदि पहनने के पश्चात रथ पर सवार होकर उस दुष्ट तोते का पीछा करने लगी। बाण छोड़ो और खत्म कर दो उसे। जो आज्ञा राजकुमारी जी। अहं, ये उसे नहीं मार पाएगी। अब मुझे ही अपनी तीरंदाजी का कमाल दिखाना होगा। लेकिन वह चालाक तोता मेरे भी बाणों से बचता हुआ एक मुनि की झोपड़ी पर जा पहुंचा और संयोग से ठीक तभी मेरा तीर उसे जा लगा। हुर्रे, तोता गया काम से। चलो चलकर हार ले आए। लेकिन तोता ठीक समाधि में लीन मुनि की गोद में जाकर गिरा, जिससे मुनि का ध्यान भंग हो गया। आह, मेरे प्राण बचाइए मुनिवर, मुझे बचाइए। क्या इस तुच्छ हार के लिए ही किसी ने तुम्हारे प्राण लेने चाहे हैं? बता, कौन है वह पापी? मैं अभी उसे भस्म कर दूंगा। तभी तोते के प्राण पखेरु उड़ गए। ओह, इसने तो मेरी शरण में आकर प्राण त्याग दिए, मैं इसे नहीं बचा सका। उफ, कितना बड़ा पाप चढ़ा है मेरे सिर पर। इसका कोई प्रायश्चित नहीं हो सकता। जिसने इसका वध किया है उसे इसका दंड भुगतना ही होगा। प्रणाम मुनिवर, तुम कौन हो कुमारियों और यहाँ क्यों आई हो? महाराज, मैं नील घाटी की राजकुमारी कंचना हूँ। यह दुष्ट तोता मेरा नौलखा हार लेकर भाग रहा था, इसलिए मुझे इसका वध करना पड़ा। कृपया मेरा हार मुझे लौटा दीजिए। क्या कहा? इसका वध तुमने किया है? वह भी धातु और पत्थर से बने केवल इस साधारण से हार के लिए? अरे पापिन लड़की, इस तुच्छ वस्तु के लिए तुझे किसी के प्राण लेते हुए तनिक भी दया नहीं आई। अब तुझे इसका दंड भुगतना ही होगा।
नाराज न होइए मुनिवर, यह हार कोई साधारण नहीं बल्कि बहुत ही कीमती और दुर्लभ है। अरे मूर्ख लड़की, कोई वस्तु कितनी भी दुर्लभ या कीमती क्यों न हो, किसी के प्राणों से बढ़कर अनमोल नहीं होती। यह धातु और इसमें जड़े पत्थर तो तुम दोबारा भी पा सकती हो, लेकिन यह पक्षी अपने प्राण दोबारा नहीं पा सकता। बोलो, क्या तुम इसे दोबारा जीवन दे सकती हो? यदि तुम मेरे श्राप से बचना चाहती हो तो जो प्राण तुमने इसके लिए हैं उन्हें वापस लौटा दो। यह आप क्या कह रहे हैं मुनिवर? मैं तुच्छ नारी भला इसे कैसे जिंदा कर सकती हूँ? जीवन देना और लेना तो भगवान के हाथ में है। अरे मूर्ख लड़की, जब तुम यह जानती हो कि जीवन का लेना देना भगवान के हाथ में है, तब तुम्हें इसका जीवन लेने का क्या हक था? क्यों तुमने विधि का विधान अपने हाथ में लिया? बोलो, जवाब दो। मुझसे भूल हुई मुनिवर, मुझे क्षमा कर दीजिए। नहीं, तुम्हारा कार्य क्षमा योग्य नहीं है। तुम्हें अपने किए की सजा भोगनी ही पड़ेगी। तुम्हारे द्वारा जो हत्या हुई है उसका प्रायश्चित सिर्फ तुम्हें ही नहीं, तुम्हारे माता-पिता और तुम्हारे देशवासियों को भी करना पड़ेगा। तुमने तोते का वध किया है, इसलिए जाओ, मेरा तुम्हें और तुम्हारे समस्त सगे संबंधियों सहित सारे देशवासियों को श्राप है कि तुम सब भी तोते बन जाओ। क्योंकि तुम हत्यारिन हो, इसलिए तुम्हारा रंग नीला होगा, बाकी सबका लाल। अगले ही पल, आह, यह आपने कैसा श्राप दे दिया मुनिवर, कृपया अपना श्राप वापस ले लीजिए। मैं मुनि के आगे काफी रोई, गिड़गिड़ाई, लेकिन मुनि का दिल नहीं पसीजा। मैं अपना श्राप तभी वापस लूंगा लड़की, जब यह तोता जिसने मेरी शरण में आकर प्राण त्यागे हैं पुनः जीवित हो उठेगा। जाओ, अब अपने घर जाओ। जब मैं यहाँ पहुंची तो मुझे सभी तोते के रूप में ही दिखाई दिए। आह, अब क्या होगा? कैसे हमें हमारा मनुष्य शरीर वापस मिलेगा? जब मैंने पिताजी को सारी बात बताई तो वे भी मुझ पर कुपित हो उठे। तुम्हारे किया का फल अब हम सबको भुगतना पड़ेगा। दूर हो जाओ मेरी नजरों से, फिर कभी अपनी मनहूस शक्ल मुझे न दिखाना। ऐसा न कहिए पिताजी। उस दिन से पिताजी अपने कमरे में बंद हो गए और मैं अपने कमरे में। अचानक एक दिन मुझे तुम्हारा ध्यान आया और एक आशा की किरण मेरे दिल में दौड़ गई, क्योंकि मैं जानती थी कि देवताओं की कृपा से तुम्हें ही किसी मुर्दे को पुनः जिंदा करने की शक्ति है। अतः मैंने उसी समय तुम्हें संदेश भिजवा दिया। अब हमें अपना वास्तविक शरीर तुम ही पुनः दिला सकती हो शिवाली, कृपया करके यह उपकार हम पर कर दो। तुम चिंता न करो सखी, मैं अपनी ओर से पूरी कोशिश करूंगी कि तुम सब श्राप मुक्त होकर अपना शरीर पुनः पा सको। तुम मुझे मुनि बाबा का पता बताओ, मैं इसी समय उनसे जाकर मिलती हूँ। दोनों उसी समय झोपड़ी और आसपास की सफाई आदि करने में जुट गए। सारे कार्य से निपटने के पश्चात वे मुनि के पास बैठकर उनके आंखें खोलने की प्रतीक्षा करने लगे। काफी देर बाद मुनि ने अपनी आंखें खोली। प्रणाम मुनिवर। जीते रहो। तुम कौन हो बच्चों और यहाँ क्यों आए हो? मैं सर्पलोक की राजकुमारी शिवाली हूँ मुनिवर, और ये मेरे मन मंदिर के देवता यानी मेरे पति हैं। तुम्हारा सुहाग हमेशा बना रहे बेटी। कहो, कैसे आना?
कहते कहते अचानक मुनि आसपास का स्वच्छ वातावरण देखकर चौंक उठे। अरे, यह सब साफ सफाई किसने की? मैं तो कई दिनों की समाधि में लीन था। यह धृष्टता मैंने और इन्होंने की है मुनिवर। यदि कोई त्रुटि रह गई हो तो क्षमा कर दीजिएगा। क्षमा मांगने की कोई जरूरत नहीं है बेटी, मैं तुम दोनों के इस काम से अति प्रसन्न हुआ। बोलो, तुम दोनों क्या चाहते हो? मुनिवर, यदि आप हमें कुछ देना ही चाहते हैं तो यह वरदान दें कि मेरी सखी कंचना और उसके देशवासी आपके श्राप से मुक्त हो जाएं। कौन? कंचना? कैसा श्राप? मैं कुछ समझा नहीं बेटी। मैं नील घाटी की राजकुमारी कंचना की बात कर रही हूँ मुनिवर, जिसके हाथों कई माह पहले एक तोते का वध हो गया था, जिस पर क्रोधित होकर आपने उस सहित उसके सभी देशवासियों को श्राप देकर लाल तोता बना दिया था। मुनि को जैसे तुरंत ही सारी बात ध्यान हो आई। ओह, अच्छा अच्छा, अब मैं समझा, तुम उस मूर्ख लड़की की हिमायत लेकर आई हो। लेकिन मुझे अफसोस है बेटी कि मैं तुम्हारी यह इच्छा पूर्ण नहीं कर सकूंगा। तुम्हें कुछ और मांगना हो तो मांग सकती हो। मेरे श्राप से तो वे तभी मुक्त हो सकते हैं जब राजकुमारी के हाथों मारा गया तोता पुनः जीवित हो उठे। वह मरा हुआ तोता कहाँ है मुनिवर? यदि आप उसे मेरे हवाले कर दें तो मैं उसे जीवित कर सकती हूँ। क्या कहा? तुम उसे जीवित कर सकती हो? लेकिन कैसे? ऐसा चमत्कार तो सिवाय देवी देवताओं के और कोई नहीं दिखा सकता। ऐसा आशीर्वाद मुझे सभी देवी देवताओं से ही प्राप्त है मुनिवर। कृपया कर आप उस मृत तोते का शरीर मुझे दीजिए। यदि ऐसी बात है तो अभी तुम्हारी बात की परीक्षा हो जाएगी। लो, इसे पुनः जीवित करके दिखाओ, लेकिन ध्यान रहे, यदि तुम्हारी बात झूठ निकली तो तुम दोनों भी तोता बन जाओगे। ऐसा नहीं होगा मुनिवर। शिवाली ने मृत तोते के सिर पर हाथ फेरा। अगले ही पल, लीजिए मुनिवर, तोता जीवित हो गया है। हे प्रभु, आंखों देखे पर भी विश्वास नहीं हो रहा, परंतु यह तुम्हारी तरह ही बिल्कुल सच है। तुम सचमुच देवी हो बेटी, तुम्हारे दर्शन पाकर आज मैं धन्य हो गया। ऐसा कहकर मुझे शर्मिंदा ना करे मुनिवर, बस कृपा कर मेरी सखी और उसके देशवासियों को श्राप मुक्त कर दीजिए, यह मेरी आपसे विनती है। बेटी, वे सब तो इस तोते के जीवित होते ही मेरे श्राप से मुक्त हो चुके हैं। आहा, तब हमें आज्ञा दीजिए मुनिवर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुनि से विदा लेकर गोपाल और शिवाली उसी समय घोड़े पर सवार हुए और नील घाटी की ओर चल पड़े। उनके जाने के बाद, तुम भी आओ शैतान तोते, लेकिन ध्यान रखना फिर कभी कोई शरारत मत करना, वरना जिंदगी बार बार दान में नहीं मिलती। आप महान हैं मुनिवर, मैं आपको वचन देता हूँ कि फिर कभी मुझसे ऐसी भूल नहीं होगी। और मुनि को प्रणाम कर तोता भी आकाश में उड़ गया। हे प्रभु, तेरी लीला भी अपरंपार है, जो कभी सोचा भी ना था आज अपनी आंखों से देखने को मिल गया। इधर जब गोपाल और शिवाली नील घाटी के किले में पहुंचे, राजकुमारी शिवाली जिंदाबाद, राजकुमारी शिवाली अमर रहे, शिवाली मेरी सखी, आ कंचना मेरी प्यारी सखी।
तुम नहीं जानती सखी कि मैं आज कितनी खुश हूँ। तुम्हारा यह उपकार मैं जीवन भर नहीं भुला पाऊंगी। चल हट पगली, ऐसा नहीं कहते। यह उपकार नहीं बल्कि हम दोनों का प्यार है। चलो बेटी, अब बाकी बातें महल के भीतर चलकर करेंगे। तुम भी चलो बेटे। जी चलिए। महल के भीतर ले जाकर पहले गोपाल और शिवाली को खूब आदर सत्कार के साथ भोजन कराया गया। उसके बाद, बेटी तुमने हमारे लिए जो कुछ किया उसकी हम कीमत तो नहीं चुका सकते, लेकिन फिर भी तुम्हें जो कुछ चाहिए वह मैं देने के लिए तैयार हूँ। बोलो, तुम्हें क्या चाहिए? चाचा जी, मैं जो कुछ मांगूंगी उसे आप मेरे किए की कीमत ना आंकना। दरअसल मेरे स्वामी आपके देश उसी वस्तु के सिलसिले में आ रहे थे, अतः मैं आपसे वही वस्तु मांगना चाहती हूँ। यदि आप ना देना चाहें तो साफ इनकार कर दीजिएगा। अरे बेटी, तुम संकोच क्यों कर रही हो? तुम जो कुछ मांगोगी मैं सहर्ष दूंगा। बोलो, तुम क्या चाहती हो? मुझे सोने का जादुई मटका चाहिए। क्या? क्या जादुई सोने का मटका लेकर गोपाल अपनी पत्नी के साथ पुनः अपने देश लौट सका? वीरधर के बेटों का क्या हुआ? क्या वे रास्ते में गोपाल से टकराए? अगर टकराए तो गोपाल को किन किन मुसीबतों का सामना करना पड़ा? क्या राजकुमारी कंचना के पिता ने सोने का मटका गोपाल को दिया? गोपाल के माता-पिता का क्या हुआ? सोने के मटके का रहस्य क्या था? यह सब हम जानेंगे अपने अगले वीडियो वफादार घोड़ा में। तब तक के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।